गोड मॉर्निंग यूकेजी ना ओपेन और प्राइमर बुक पेज नमबर नाइन प्रीवेस वीडियो में आपको कराय गया था वही चीज यहाँ पर भी है हाँ प्रीवेस वीडियो में आई का साउंड था नेप सिक्स फिक किड आज ओ वोवल ओ का साउंड है आपको याद हो झुका एलकेजी बता लगया है फाइफ वोवल्स होते हैं अ एई आई ओ यूउ सीבן में इन five vowels को छोड़ करके बाकी सारे letters को consonant करते हैं ओके बेटा जैसे हिंदी alphabet में स्वर और व्यंजन है वैसे ही English alphabet में vowel और consonant तो जैसे आ की मात्रा तुम लोग अभी पढ़े हो फिर छोटी बड़ी की मात्रा ही सब पढ़ोगे तो जैसे उसमें O, A, E ये सब की मात्राएं होती है ठेक है जो भी स्वर है उनकी मात्राएं होती है उनके उपर ये depend करता है कि आप अक्षरों का उच्चारण कैसे करेंगे कैसे बोलेंगे the same position is here बटा ये जो भी vowel है बीच में words के ये vowel decide करता है कि आप क्या pronounce करेंगे words को तो figure दिया हुआ है नीचे list है हमें उसी में से list में से हमको देखना है कि कौन सा suitable name है वो figure के नीचे we have to write it बेटा तो with the help of figure we can do it फिर मैंने direct कर दिया है आपको मैं बता रही हूँ एक एक कराने में बहुत time लग जाएगा दिक्कत होगी आपको भी तो मैंने एक बार पोरा fill कर दिया है फिर मैं आपको ready कराऊंगी आप बार-बार ready करेंगे तो आपको learn हो जाएगा देखे dog दी ओजी dog देखे ओ है बीच में उसका sound क्या आ रहे है आओ दी ओजी dog टी ओपी टॉप देखे ओ साउंड पर ध्यान दीजी टी ओपी टॉप एफ ओ एक्स fox देखे ओ का sound आ रहा है डी ओ डबल ल डॉल टी ओ वाई ट्वाई ब ओ य वाई होट पोट पोट ओ एक्स ओक्स मोप मॉप दोट दोट आर ओ डी रोट सी ओ टी कोट बी ओ एक्स बॉक्स अल ओ जी लॉग पी ओ डी पोट अब अब ऐसे देखी डॉप टॉप फॉक्स डॉल ट्वाई बॉआई होट पोट ओक्स मॉप डॉट रोट कॉट बॉक्स लॉग पोट ठीके बटाप स्पेलिंग भी आपको बताई गई प्रॉननसियेशन भी बताया गया इसको आपको बुक में तो फिल करना ही है इन सारे वर्ड्स को कॉपी में भी राइटिंग करना है आपको और गुड राइटिंग में करना है फर्स लेटर कैपिटल करिएगा बाकि स्मॉल करिएगा ओके थेंक्यू बेटा